देखिए जरा वर्दी धारियों में बिना ड्यूटी पर रहे भी कितनी गर्मी है खाकी की तगड़ी हनक है कि आओ देखा न ताओ सुबह सुबह आर्मी और सिपाही भड़ती की तयारी करने वाले इस लड़के पर ही कंटाम चड़ दिया और तो और बाइक पर बैठा कर ले जाते हुए भी दिख रहे हैं लेकिन या सवाल ये उड़ता है कि आखर इस लड़के की गलती क्या है क्या ये बत्तमीजी कर रहा था या किसी की पिटाई चलिए हम आपको बताते हैं इनकी गलती बस इतनी सी थी कि इनकी कोहनी साधी वर्दी में दौड रहे सिपाही से टच हो गई थी और इस पर जनाब इतना आगबुला हुए कि फोन करके दोस्त को बुलाया और कंटाब जरते हुए अपने साथ लेकर चले गए वारते प्ली प्ली करने ने अजसी अगे शनाघ करें जरते हैं के दो अजो कि सम्हें आरु अरए चल्क ज़ा चलकों मैं और जर्चाल चलको मैं बता हुआ टकांगों दरज़र हाथरस शहर के बागला कॉलेज के ग्राउंड में स्पोर्ट्स और सेना की भरती की तैयारी कर रहे एथलीट को साधा वर्दी धारी दो सिपाहियों की गुंड़ाई का सामना करना पड़ा है यहां बिनावर्दी के ग्राउंड में पहुंचे दो सिपाहियों ने एथलीट के साथ मारपीट और गाली गलोच की ग्राउंड में राजा कौशिक नाम के एथलीट पर थपड़ों की बरसाथ की पेड़िट एथलीट का कहना है कि उसका कसूर केवल इतना था कि दौर लगाते समय एक सिपाही से उसकी कोहनी टकरा गई थी इसी के बाद दोनों सिपाही ग्राउंड में पहुंच गए और मारपीट कर दी इस मामले के बाद गुसाए लड़के ने भी थाने पर पहुंच कर जम कर हंकामा शुरू कर दिया वहीं फिर थाना प्रभारी ने समझा कर मामला शांत कराया हालांकि तब तक के वीडियो सोचल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो चुका था लगातार तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स इस मामले को लेकर पुलिस कारवाई पर सवाल उठा रहे हैं खुले आम वीडियो में देखा जा सकता है कि पुलिस वाले की और से सबके बीच राजा कौशिक को थपड मारा गया है लेकिन बवाल बड़ता देखकर फॉरं जिले के कप्तान ने मामले की गंभीता को समझते हुए थपड मारने वाले सिपाही को लाइन हाजिर करके जांच की आदेश दे दिया है और समपुण प्रकण की जांच एक राजपती दिकारी को सौप दी गई है निमा अंसवार कारवाई की जा रेगी हाथ रस्ति राजेश तिंगल की रेपोर्ट यूपी तक